जो बाबा साहब को लोग मानते हैं, ये वीडियो खास तौर से उन्हीं के लिए है। साथियों, यदि बाबा साहब को हम मानते हैं कि बाबा साहब हमारे आइकन हैं तो उनकी बनाई विचारधारा को अपनाना हमारा परम कर्तव्य होना चाहिए। बाबा साहब नीले रंग को क्यों पसंद करते थे, यह बात बहुत अहम है। बाबा साहब अधिकतर नीले रंग का कोट पहनते थे या नीले रंग का उन्होंने अपनी पार्टी का रंग भी दिया था। वो नीले रंग का कारण उनका देने का था कि बहुजन समाज था, वो विशाल रूपी बहुजन समाज था जिसे पिचासी परसेंट बोला जाता है। और बाबा साहब नीले रंग को इसलिए भी पसंद करते थे क्योंकि वो प्राकृतिक रंग से जोड़कर भी इसे देखते थे। उनका मानना है कि नीले रंग का ऐसा रंग है जिस पर दूसरा रंग नहीं चढ़ सकता। दूसरा उनका जो निशान था हाथी का, हाथी का तथागत बुद्ध का प्रिय पशु था। जब बाबा साहब ने आरपीआई का गठन किया था तो उनका सिंबल भी हाथी था। हाथी को कुछ लोगों ने बैठा दिया था, जिसे मान्यवर श्री काशीराम जी ने उन्नीस सौ चौरासी में फिर से खड़ा किया था। महाराष्ट्र के लोगों ने उसको खदेड़ा और यूपी के बहादुर और बाबा साहब के अनुयायियों ने, लोगों ने उस हाथी की सवारी करी और चार-चार बार उसके मुख्य नेतृत्व को देख चुके हैं और इंतजार भी रहते हैं कि पूरे भारत का नेतृत्व भी इसी तरीके से हो। लेकिन बहुजन समाज के कुछ अज्ञानी लोग हैं जो इस तरफ बिल्कुल भी नहीं सोचते हैं और अपने अलग कार्यों में लगे रहते हैं। बहुजन समाज आज जहां पर पहुंचा है उसको 50 साल लग गए हैं यहां तक पहुंचते हुए। क्या दूसरी पार्टियां इतनी जल्दी से सत्ता हासिल कर पाएंगी? कतई नहीं कर पाएंगी। उसका एक विशेष कारण है कि बहुजन समाज के अंदर बहुत सारी जातियां ऐसी हैं, नाई, धोबी, खटीक वगैरह जैसी बहुत सारी जातियां ऐसी हैं जिसकी वजह से वो आपस में नहीं जुड़ पाते हैं और इस वजह से उनकी सत्ता भी नहीं आ पाती है और उनको तोड़ने का काम मनुवादी व्यवस्था के लोग करते हैं। लेकिन बाबा साहब के सपने को जो लोग पूरा करना देखना चाहते हैं उनको बहुजन समाज की विचारधाराओं के साथ जुड़कर उन पे नई चीजें लानी चाहिए। हाथी के समान हमारा बहुजन समाज है जिसको दुश्मन अपनी ताकत का एहसास नहीं करने देता। आज संविधान सुरक्षित है तो हाथी के भय से है। और अगर आप भी चाहते हैं इस समाज को बनाए रखना तो आपने अपने हाथी को बचा के रखना होगा।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।